नमस्कार सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से agri coaching by Vikas sir परिवार में स्वागत करता हूं। हम लोग रोज Agriculture के बेहतरीन प्रश्नों के साथ मुलाकात करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, कृषि विज्ञान से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, चाहे भर्ती परीक्षा, कृषि पर्यवेक्षक, ICR, BHU, AFO, IBPS, NABARD, agriculture TGT, PGT, जो भी इस तरीके के एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी से संबंधित प्रश्नों को रोजाना लेकर आते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जितने भी आप लोग हमारे चैनल से जुड़े हैं, सबका हम agri coaching by Vikas sir परिवार में स्वागत करते हैं। चलिए आज की क्लास शुरू की जाए। बहुत ही बेहतरीन एक से एक क्वेश्चनों को लाया गया है जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी मोस्ट और इम्पोर्टेंट साबित होंगे। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखते हैं, एक से लेकर इकतीस तक क्वेश्चन करा चुके हैं कृषि अर्थशास्त्र के। आज हैं इकतीस से लेके आगे क्वेश्चनों को कराएंगे, ठीक है, सत्तर तक क्वेश्चन कराएंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है एफ सी आई की स्थापना हुई थी। आपको बताना है एफ सी आई की स्थापना कब हुई थी। एक जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को, दस जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को, पाँच जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को या चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को। तो इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या हो सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को एफ सी आई की स्थापना हुई थी। ठीक है, डी ऑप्शन राइट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस पर। दोस्तों, Agriculture Economics की क्लास ये सेकंड है। अगर फर्स्ट वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है कृषि लागत मूल्य आयोग का गठन हुआ था। आपको बताना है सी ए सी पी का गठन कब हुआ था। जनवरी उन्नीस सौ इकसठ, जनवरी उन्नीस सौ साठ, जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ या जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी ऑप्शन, जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस पर। क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है उपभोक्ता जो मूल्य चुकाता है एवं उत्पादक जो मूल्य प्राप्त होता है उस अंतर को क्या कहा जाता है? विपणन लागत कहते हैं, आमदनी कहते हैं, कीमत विस्तार कहते हैं या उपरोक्त में से कोई नहीं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो इसका आंसर आप लोग बताइए क्या हो सकता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर कीमत विस्तार। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर। क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपके स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बैंक की श्रेणी में नहीं आता है? I D B I, I C I C I, S B I या एल बी यस। इन चारों में से बताइए कौन सा बैंक की श्रेणी में नहीं आता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एल बी एस। ठीक है, ये बैंक की श्रेणी में नहीं आता, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस पर। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा साख का तीन आर नहीं है? अदायगी, जोखिम वहन योग्यता, बकाया या प्रतिफल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बकाया, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छत्तीस। छत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है भविष्यकालिक आय का वर्तमान मूल्य ज्ञात करने की विधि को क्या कहते हैं? बट्टाकरण कहते हैं या स्थिर संगणनाकरण कहते हैं या चक्रवृद्धिकरण कहते हैं या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग कमेंट के अंदर बताइएगा। तो इसको ठीक है, यहाँ पर ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा बट्टाकरण। ठीक है, बट्टाकरण विधि कहते हैं, याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस पर। दोस्तों यदि आप लोगों को Agriculture के किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेना है तो ईमानदारी के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। यह आपका परिवार है जो कि सरकारी नौकरी की तरफ जरूर ले जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपकी स्क्रीन पर है, इसको ध्यानपूर्वक पढ़िए और आंसर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी लागत स्थायी लागत नहीं है? ठीक है, यहाँ पर पूछा है कौन सी लागत स्थायी लागत नहीं है, तो आपको बताना है बीमा का खर्चा, समय के साथ मूल्य ह्रास या स्थायी श्रमिकों का मजदूरी या उर्वरकों की लागत। तो यहाँ पर उर्वरकों की लागत जो है ये क्या है, स्थायी लागत नहीं है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अड़तीस। अड़तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है आम आदमी जिस बैंक में खाता नहीं खुलवा सकता वह बैंक कौन सा है? शहरी सरकारी बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक या वाणिज्यिक बैंक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनतालीस। उनतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है सर्वप्रथम बैंकों का राष्ट्रीयकरण जिस वर्ष में हुआ है वह है उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को सर्वप्रथम बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस पर। क्वेश्चन नंबर चालीस देखेंगे, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है अल्पकालीन ऋण, शॉर्ट टर्म क्रेडिट को कहते हैं? ठीक है, आपको बताना है अल्पकालीन ऋण को क्या कहते हैं? निवेश ऋण कहा जाता है, फसली ऋण कहते हैं, या मियादी ऋण कहते हैं, या उपरोक्त में से कोई नहीं। ये क्वेश्चन दोस्तों ऐसे हैं जो कि Agriculture के हर एग्जामों में, चाहे आप वनडे एग्जाम दे रहे हैं, चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एक Economics का अगर पार्ट है तो उसमें ज़रूर ये सब क्वेश्चन आप रखे जाते हैं। ठीक है, तो इन क्वेश्चनों को ध्यानपूर्वक पढ़कर आप लोग एग्जाम में जाइएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर अल्पकालीन, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, फसली ऋण, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इकतालीस, ये भी काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है, जहां पर वस्तुओं को उपभोक्ता की जरूरत के अनुसार खरीदा और बेचा जाता है उस बाजार को क्या कहते हैं? थोक बाजार कहा जाता है, या दीर्घकालीन बाजार कहा जाता है, या ग्रामीण बाजार कहा जाता है, या खुदरा बाजार कहा जाता है। तो दोस्तों ऐसे बाजार को खुदरा बाजार कहा जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बयालीस, बयालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है बाजार के संगठक कौन कौन से हैं? बाजार के संगठक यहाँ पर पूछा है तो कौन कौन से हैं ये आपको बताना है। ए ऑप्शन है किसी वस्तु का होना आवश्यक है, बी ऑप्शन है क्रेताओं और विक्रेताओं का होना आवश्यक है, सी ऑप्शन है स्थान एवं क्षेत्र का निर्धारण आवश्यक है, चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो बाजार का संगठक जो होते हैं किसी वस्तु का होना भी आवश्यक होता है, क्रेताओं और विक्रेताओं का होना भी आवश्यक है, स्थान और क्षेत्र का निर्धारण भी आवश्यक होता है। इसलिए यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरालीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तिरालीस, तिरालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत में कृषि विपणन किताब किसने लिखी? ठीक है, आपको बताना है एग्रीकल्चरल मार्केटिंग इन इंडिया ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? एस एस आचार्य एवं एन एल अग्रवाल द्वारा, J R Murray, S S Joel और एवं A M Khusro. C option है ए एस कहलान और एम बी जॉर्ज, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। ठीक है, एस एस आचार्य और एन एल अग्रवाल के द्वारा भारत में कृषि विपणन पुस्तक लिखी गई है। ठीक है, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस पर। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखेंगे, मार्केट शब्द की उत्पत्ति हुई है जर्मन शब्द से, ग्रीक शब्द से, अमेरिकन शब्द से या लैटिन शब्द से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर मार्केट शब्द की उत्पत्ति पूछा है तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा, लैटिन शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस पर।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे पैंतालीस। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है वस्तुओं के निर्यात एवं आयात संबंधी बैंक का नाम क्या है? ठीक है, जो वस्तुओं का निर्यात करता हो और आयात करता हो उससे संबंधित कौन सा बैंक है आपको बताता बताना है। नाबार्ड, एग्जिम बैंक, आरबीआई या उपरोक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, एग्जिम बैंक। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छियालीस। छियालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत में सहकारी विपणन का ढांचा किस प्रकार का है? द्विस्तरीय ढांचा है, त्रिस्तरीय ढांचा है, बहुस्तरीय ढांचा है या उपरोक्त सभी। तो भारत में सहकारी विपणन का जो ढांचा है द्विस्तरीय भी है, त्रिस्तरीय भी है, बहुस्तरीय, इसलिए उपरोक्त सभी आ जाएगा यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सैंतालीस, जब विकृत अधिशेष विक्रय अधिशेष से ज्यादा होता है तो उसे क्या कहते हैं? विक्रय अधिशेष, विकृत अधिशेष या उत्पादक अधिशेष या मजबूरन विक्रय। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मजबूरन विक्रय। ठीक है, ये सब ऐसे क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, तो इन क्वेश्चनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 48, इनमें से कौन सी विपणन प्रक्रिया एक समान वर्ग वाले विपणन प्रक्रिया से संबंधित नहीं है? यहाँ पर नहीं पूछा है, तो आंसर सोच समझ के बताइएगा। संवेष्टन, संग्रहण, ग्रेडिंग या बैंकिंग। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी ऑप्शन, यानी कि बैंकिंग। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास पर। दोस्तों, यदि आप लोगों को Agriculture के किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेना है तो ईमानदारी के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन नंबर उनचास आपकी स्क्रीन पर है, ध्यानपूर्वक पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। भारत में सहकारिता आंदोलन कब शुरू हुआ? 1901 में, 1904 में, 1919 में, 1947 में। तो भारत में सहकारिता आंदोलन जब शुरू हुआ वो सन था 1904। तो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 50 पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 50। 50 नंबर क्वेश्चन कह रहा है गेहूं की कटाई के पहले सरकार द्वारा घोषित मूल्य क्या कहलाता है? न्यूनतम समर्थन मूल्य कहलाता है, प्रोक्योरमेंट प्राइस कहलाता है, लेवी मूल्य कहलाता है या स्टेचुरी प्राइस कहलाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर प्रोक्योरमेंट प्राइस कहलाता है, यानी बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ध्यानपूर्वक आंसर देंगे। कुछ लोग इसका आंसर न्यूनतम समर्थन मूल्य बता रहे होंगे, लेकिन इसका करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इक्यावन, सहकारी साख अधिनियम कब लागू हुआ? 1901, 1904, 1912, 1947।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1904 में सहकारी साख अधिनियम लागू हुआ था। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बावन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बावन। भारत में सहकारिता आंदोलन के जनक कौन थे? नर्स, नरसिंहमान, गोडकर, निकोलसन या मार्शल? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी ऑप्शन, ठीक है, निकोलसन है जो भारत में सहकारी आंदोलन के जनक माने जाते हैं, याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तिरपन। केंद्रीय सहकारी सोसाइटी के गठन का प्रावधान किस अधिनियम की लिया गया था? ठीक है, आपको बताना है जो केंद्रीय सहकारी सोसाइटी के गठन का प्रावधान है किस अधिनियम में लिया गया था? 1904 में, 1912, 1914 या 1944 में? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको ध्यानपूर्वक पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर 1912 में, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौवन। राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम एनसीडीसी अधिनियम का गठन कब हुआ था? 1904 में, 1912 में, 1944 में या उन्नीस सौ बासठ में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी ऑप्शन, उन्नीस सौ बासठ में एनसीडीसी का गठन हुआ था। ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन पर। दोस्तों क्वेश्चनों की संख्या ज़्यादा है, आज सत्तर तक क्वेश्चन कराएंगे, तो ये क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट और इम्पोर्टेंट है, परीक्षा की दृष्टि से अच्छे हैं, तो इनको पूरा पूरा जरूर पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर पचपन, Reserve Bank of India RBI कब अस्तित्व में आया था? एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में, एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस, इक्कीस मार्च उन्नीस सौ तीस, इक्कीस मार्च उन्नीस सौ पचपन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी ऑप्शन, यानी कि एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में आरबीआई अस्तित्व में आया था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन पर। एक चीज और बता दें कि आरबीआई का राष्ट्रीयकरण जो हुआ था वो कब हुआ था, याद रखेंगे आप लोग, एक जनवरी एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था आरबीआई का। इनके पहले गवर्नर जो थे ओ ए स्मिथ थे। ठीक है, ये भी आपको याद रखेंगे, बहुत बार एग्जामों में आया हुआ है, ओ ए स्मिथ प्रथम गवर्नर थे। क्वेश्चन नंबर छप्पन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर छप्पन करा है इंपेरियल बैंक ऑफ इंडिया कब बना था? ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। 1921 में, 1935 में, 1955 में, उन्नीस सौ उनहत्तर को। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए ऑप्शन, यानी कि 1921 को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बना था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्तावन। सत्तावन नंबर क्वेश्चन कर रहा है अल्प अवधि ऋण कितने समय के लिए स्वीकृत किए जाते हैं?
एक सीजन, एक वर्ष, डेढ़ वर्ष या सभी के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सभी के लिए, यानी एक सीजन के लिए भी होता है, एक वर्ष के लिए होता है, डेढ़ वर्ष के लिए भी होता है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठावन पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अट्ठावन, कौन से प्रकार के ऋण पाँच से तीस वर्ष तक दिए जाते हैं? अल्प अवधि ऋण, मध्यम अवधि ऋण, दीर्घ अवधि ऋण या इनमें से कोई नहीं। काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या हो सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, दीर्घ अवधि ऋण। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनसठ, राज्य में अल्प या मध्यम अवधि के लिए राज्य स्तर पर कृषि ऋण स्वीकृत किए जाता है केंद्रीय सरकारी बैंक द्वारा, राज्य सहकारी बैंक द्वारा, प्राथमिक सहकारी बैंक द्वारा या सभी द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्य सरकारी बैंक के द्वारा। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर साठ पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे साठ, काफी अच्छा क्वेश्चन है। जिले स्तर पर अल्प और मध्यम अवधि कृषि सहकारी ऋण स्वीकृत किए जाते हैं किसके माध्यम से? अल्प और मध्यम अवधि कृषि सहकारी ऋण स्वीकृत किए जाते हैं, वो भी कहाँ पर? जिले स्तर पर, याद रखेंगे। अपेक्ष बैंक से, राज्य सहकारी बैंक से, केंद्रीय सहकारी बैंक से या प्राथमिक सहकारी बैंक से। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या हो सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है, केंद्रीय सहकारी बैंक से। केंद्रीय सहकारी बैंक से सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ पर। क्वेश्चन नंबर इकसठ आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है राज्य स्तर पर दीर्घ अवधि के सहकारी ऋण किस संस्था द्वारा प्रदान किए जाते हैं? राज्य सहकारी बैंक के द्वारा, केंद्रीय सहकारी बैंक के द्वारा, केंद्रीय भूमि विकास बैंक के द्वारा या प्राथमिक भूमि विकास बैंक के द्वारा। तो इसका आंसर जो हो जाएगा करेक्ट आंसर केंद्रीय भूमि विकास बैंक के द्वारा। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बासठ पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बासठ। बासठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है तहसील एवं जिले स्तर पर दीर्घ अवधि का कृषि सहकारी ऋण स्वीकृत किया जाता है किसके द्वारा? प्राथमिक सहकारी बैंक के द्वारा, केंद्रीय सहकारी बैंक के द्वारा, प्राथमिक भूमि विकास बैंक के द्वारा या सभी के द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्राथमिक भूमि विकास के द्वारा। सी ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ पर। एक और बेहतरीन क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन कह रहा है पहला फसली ऋण कौन सी फसल पर दिया गया था? ठीक है, पहला फसली ऋण कौन सी फसल पर दिया गया था? धान, चाय, गेहूं, कपास। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर कपास। ठीक है, कपास पर दिया गया था पहला फसली ऋण। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ पर।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौंसठ, जिस दर पर शुद्ध वर्तमान मूल्य शून्य के बराबर होता है वह है लाभ लागत मूल्य, लाभ लागत अनुपात, प्रतिफल की आंतरिक दर या शुद्ध वर्तमान मूल्य। जिस दर पर शुद्ध वर्तमान मूल्य शून्य के बराबर होता है वह है, वह हो जाएगा प्रतिफल की आंतरिक दर। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पैंसठ। पैंसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा प्रबंध का मुख्य कार्य है। आपको बताना है प्रबंध का मुख्य कार्य कौन सा है इसमें से, नियोजन या स्टीफिंग या संगठित करना या मूल्यांकन। तो प्रबंध का मुख्य कार्य जो होता है वो मूल्यांकन होता है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, याद रखेंगे। दोस्तों यदि आप लोगों को Agriculture के किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेना है तो ईमानदारी के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर चैनल पर नए आए हैं तभी भी सब्सक्राइब करें। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियासठ पर। छियासठ नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। कृषि व्यवसाय के साथ जुड़ा हुआ है उत्पादन संसाधनों से, कृषि वस्तुओं या सुविधाजनक सेवाएं या सभी। तो आपको बताना है कृषि व्यवसाय के साथ जुड़ा हुआ है, क्या जुड़ा हुआ है, तो ये सभी जुड़े हुए हैं। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ पर। क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखेंगे, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है ग्रामीण क्षेत्रों में लघु सीमांत किसानों, कृषि ग्रामीण एवं छोटे उद्यमी के ऋण एवं अन्य सुविधा लेने हेतु संस्था है। आपको बताना है ऐसी कौन सी संस्था है जो सीमांत किसानों और कृषि ग्रामीणों और छोटे उद्यमी जो लोग हैं उनको ऋण अगर प्रदान करना है, सुविधा प्रदान करना है, तो कौन सी संस्था इसमें भाग निभाती है? NABARD, RIICO, R B, R R B या एल डी बी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये सी ऑप्शन। ठीक है, आर आर बी एस, ये सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अड़सठ, सन 1977 में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की कार्यदक्षता का मूल्यांकन करने हेतु किसके नेतृत्व में कमेटी बनाई गई थी? यम नरसिम्हा, शिवरमन या यम एल दांतेवाला या कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की कार्यदक्षता का मूल्यांकन करने हेतु जो कमेटी बनाई गई थी एम एल दांतेवाला के नेतृत्व में बनाई गई थी। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनहत्तर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनहत्तर। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में स्थायी लागत नकदी का उदाहरण नहीं है। यहाँ पर नहीं पूछा है, तो स्थायी लागत नकदी का उदाहरण नहीं पूछा है। देखते हैं ऑप्शन, ब्याज, भूमि कर या इंश्योरेंस प्रीमियम या प्रबंध लागत। तो इसमें से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रबंध लागत। ये जो है ये स्थायी लागत नकदी का उदाहरण नहीं है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है चालू परिसंपत्तियों का उदाहरण है। आपको बताना चालू परिसंपत्तियों का उदाहरण कौन सा है? फार्म मशीनरी, भूमि, बिल्डिंग या पशुधन बिक्री हेतु। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर फार्म मशीनरी, ये चालू परिसंपत्तियों का उदाहरण है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आज की वीडियो यहीं समाप्त हुई। आप लोगों को कैसी लगी कमेंट के अंदर बताइएगा। कल फिर मुलाकात करते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक सभी लोगों को धन्यवाद।